हालो प्रेंस वेल्कम टू माई यूटुब चैनल डिपेस्टी चैनल जासक मैंने आपको पिछले वीडियो में एलेक्टिक सीटी कॉंसेट पता था तो आज मैं उसी कोस्टेन लेकर आँ चले सुप करते हैं पर आज कि इस वीडियो को देखते हैं मारा पहला कोस्टेन एक जाता है क्योंकि हमने एक सार्णी पड़े जिसमें बिल्ली की खाल उपर होते हैं और रिबोन अश्रब से नीचे होती है उपर वाली को अगर नीच वाली से रगड़ते हैं तो यहां पर मारा आप्सन भी राइट हो जागा यानि कि रिडात्मक उत्पन होता है अगला कोश कांच की छड़ को रेसम कपड़े से रगड़ते हैं या रबर तो हमारी कांच की छड़ होती होती है उपर तो उसमें धनात्मक आविस उत्पन होगा यानि कहमारा आप्सन राइट हो जाएगा निक्स कोशन नीवन में से कौन सा कतन गलत है आप्सन ए रबर या प्लस्टिक की छड़ को उन से रगड़ने पर छड़ पर रिड़ आविस उत्पन होता है या आप्सन राइट है नेक्स कोशन प्रत विद्यु दर्शी की चक्रिका को रबर से रगड़ने पर धनाविस उत्पन होता ये भी राइट है हमारा अगला कोशन कांच की छड़ को फार्या बि नहीं legitimate को स्वार्ट के संपूरता है तो हमारा आफिस पर श्रो जाएगा है नहीं से आकास में बिजलीत में करने कारन होता है वहां पर विद्यूत्यी सर्जन को सब्सक्रिण निर्वात में विद्यूत्वी सरजन आप्सटन से बाद लों के टकराने से और दैवे कोप से तमाज़ों आका से बिजली चमकने करान होता है आपर आप्सटन एलेक्टरन का आवेस होता है कुला में पूछरा पहला अप्सटन भी एक दसम्लो छे गुड़ेश की पावर माइ तो आप सभी लोग पता हुआ हमारे यहां पर आप्शन ए राइट हो जागा चले नेक्स्ट कोस्टेन देखते हैं कि विजाती आवेस्टों के मद्द लगने वाला बल है ऑप्शन एक गुरुती ऑप्शन पी चुम्ब की ऑप्शन सी नावी की आकर्षन आप्शन डी कूलाम का अगर्षन पर आप्शन डी हमारा राइट हो जाएगा अगला मान एक्स्ट कोचन दो आवेस्ट कुछ दूरी पर इस्थित हैं यादि प्रतेक आवेस्ट कमान और दूरी पहले से दोगनी करती जाए तो उनके मद्द लगने वाला बल से पहले से हो जागा जैसा कि आप स आपसन डी फॉर्ट हो जाएगा दोला धोल्ट को फिर आफार दोल नहीं करतेड दोगनी फ्रेट हैं राइगा और बसुंक कम लोगा वर्क कूर जो को अच्छे से नोट करें लड़न कर दीजिएगा कि आवेस का मान भी दूगना दोनों को और दूरी का मान भी दूगना कर दें तो हमाई दूदबल होता है वह अपर वर्तित रहता है नेक्स कोश्चन इलेक्ट्रान वोल्ट मात्रक यह को सारो डबले में तो कई बार पू अबर पर प्रतिवी के पास रखते हैं आवेसे चालक को प्रतिवी से जोड़ता और छटी है ओप्षन भी बढ़ती है ऑप्षन सी सून होती है osc आपारोती तो जम्म परतिविक पास रखे काव से चलों परतिविक जोड़ देती हैं तो उसकी धार्जता गर्द करती है यानिका हमारा आप्शन ए राइट हो जागा अगला कोश्चन रास यह और उसके मात्रक के बारे निम्न में से कौन सा यूग में गलत है दो आवेशी द दोनों बिंदों भी विभांत हमसे बोल्टनें पूच रहा है तो मैं यहां किसकी वैलू हमें दी गई है कि 1.6 गुड़े 10 की पावर माइनस 19 अब आप लोग जानते कि वी बराबर डबलू अपान क्यू होता है वैसो तो होता है वी बराबर जैसे भी मातने को वी टू माइनस लिवन होता है किना मैं कारी दे देग्ए तक हम लोग डबलू की वैलु हो एक दुटालओ देश च्वार माइनस यह वाली वैलू हमें पहले से दी है और हमारी इलेक्टरान का प्वेस भी यही होता है तक दसलेश गुड़े 10 की पावर समान रूप से आवेशित्र गोले की कारण वित्वुचितर के तिस अलुसरोट में आपको पर धीया है समान रूप से आवेशित्र गोले की कि तिसेर्टि तु पर लेकिन साथ केंदर पर नहीं होदा बहुतों कारके यह तो आपको समानाइए एक माइक्रो कुलाम आवेस में इलेक्टान होते हैं और एक माइक्रो कुलाम में पता एक कुलाम में जो आवेस होता है वो कितना होता है छाहीं दर समलो 25 गुड़े 10 की पावर 18 होता है और एक माइक्रो मतलब एक माइक्रो बार कितना हो दसकी पावर माना गया है तो क्या माना गया है प्रतिवी अगला इक वस्तु आवेसित होने भी क्या विध्यूत वीबव हो सकते याइस बिक्ता की हां रहत अगरा पड़ मोंiver डेकिन सब्सक्रा होने यह बहुत कि ओवेसितव स्थ विध्यूत विध्यूत कभी निया पर आपिछ और सद्धीं को नियए होता है कैसा होता है अधिकतम होता है तो यहां पर मारा आप्शन भी राइट हो जाएगा दोस्तों कर वीडियो पसंद है प्लिस चाहिए जरूर कर लिए को प्रेस कर लिए अपको सबसें पहले मिल सकें और इसी बिकर मैं आपको जो हमारी इलेक्रिक्टिटी चैप्टर के सुनण पत्त विद्धुदर्शी की पतियों का प्यावेस करते हैं आपर आफ्टिटी राइट हो जाएगा साबून के बुल्बुलिये को आवेसित करने पर उसका कर पहले के पेच्छा पढ़ता हैं और आफ्या पर पाइच्छा पढ़ता है आप्सण डिन में से कोई ने स और यारा है वह आवेस के परवाद की कि अब निक्स्ट को सिय देखर नाइट के गरतानी अमक्त इन रिखकत कानी एक पूछा जा चुका प्रक्टिसमें आपको कई बरे तो इसको भी नोट कर लिए कि निमन में से विधुत कुछाला के सुध पानी अगला कोशन निमन में विधुत का सुचाला के ऑप्सन चीनी मिट्टी ऑप्सन सी काउच आप्सन डी पारा तो अब हमारा आप्सन डी राइट हो जाएगा अगला कोशन नमी के दिनों में नमी के दिनों में आपसन सबसे अच्छा सुचालाःच्षा गर्ति करती है रता कि अच्छा कता होती हैं इन्सभी president करती और इस question को भी अच्छे से लर्न कर लीजिए काई बार एक जाम में पूचा जा जूँका एज इस तो इस question को अच्छे लर्न कर जिए और दोस्तों वीडियो पसंद है प्रीस चैनक सब्काइब करूर कर लीगा और इसी प्रका के आपको वीडियो मैं आपको डालता रहों सब्सक्राइब करने के थैंक्स पार वाचिंग